Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए आईबीपीएस क्लर्क प्री में पूछा गया एक क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ये एक मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, quantitativeaptitude पे एक क्वेश्चन है missing number series से। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए। तो सबसे पहले 36 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जो कि पहला क्वेश्चन है। इसमें कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, यहाँ पे एक मिसिंग डेटा है, इसे हमें फाइंड आउट करना है और कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो आइए देख लेते हैं कैसे इसे फाइंड आउट करेंगे। 200, 193, 179, 158, क्वेश्चन मार्क 95। अब देखिए इसमें से सबसे पहले हम लोग इसे माइनस कर लेंगे। इन दोनों को माइनस करने पे कितना आएगा, देखिए 7 आएगा। फिर 193 माइनस 179 इक्वल टू 9 में से 3 जाएगा 4, 8 में से 7 जाएगा 1, यानी कि 14 आया। ये माइनस हो रहा है सब, माइनस सेवन माइनस फोर्टीन। उसी तरह से 179 में से 158 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 9 में से 8 जाएगा 1, 7 में से 5 जाएगा 2, यानी कि माइनस ट्वेंटी वन आया। उसी तरह से अगर हम लोग यहाँ से 158, ये देखिए यहाँ से साफ पता चल रहा है किस सीरीज़ को ये फॉलो कर रहा, कर रहा है। इसे इस 7 का टेबल जा रहा है, इसे सात दूनी चौदह, सात या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस। इसका मतलब इससे इसको माइनस करेंगे तो यहाँ पे 28 आएगा, माइनस ट्वेंटी एट। तो इसमें से 58 में से 28 को अगर हम लोग माइनस करते हैं तो 0 3 एक सौ तीस, एक सौ तीस यहाँ पे आएगा क्वेश्चन मार्क के पास। तो देखिए हमारा आंसर है 36 का डी, डी ऑप्शन। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 37 देख लेते हैं। 37 क्या कह रहा है, 3 43 81 115 143, फिर क्वेश्चन मार्क। अब इससे, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो 40 आएगा, प्लस 40। इसमें से इसको माइनस करेंगे तो 8, 7 में से 4 जाएगा 3, प्लस 38। इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमें फास्ट कैलकुलेट करना है क्योंकि एग्जाम में हमारे पास टाइम नहीं बचेगा, इसलिए हम लोग इसे फास्टली कैलकुलेट करेंगे, माइंड में सोल्व करेंगे कैसे कैलकुलेशन, कैलकुलेशन किया जाता है। आप लोग, अ, फास्ट कैलकुलेशन करने का वीडियोस बहुत सारे यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, उसे आप लोग देख सकते हैं। तो मैं आप लोग को फास्टली कैलकुलेट करके बता रहा हूँ। तो देखिए 115 में से 81 को अगर हम लोग माइनस कर देते हैं तो कितना आता है, 4, थर्टी फोर आएगा, प्लस थर्टी फोर। उसी तरह से इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा, पाँच में से तीन जाएगा दो, फिर तीन में से एक जाएगा दो, यानी कि प्लस ट्वेंटी एट। उसी तरह से इसमें इसको अगर हम लोग माइनस करते हैं तो कितना आना चाहिए, देखिए किस हिसाब से ये मतलब बढ़ रहा है। पहले माइनस दो हुआ, इसमें से ये माइनस दो हुआ, फिर इसमें से इसमें thirty eight to minus four करेंगे तो ये चौंतीस आया, फिर चौंतीस में से इसको माइनस सिक्स करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा। उसी तरह से इसमें माइनस करेंगे तो माइनस एट होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ट्वेंटी आएगा, प्लस ट्वेंटी। तो इसमें से अगर ट्वेंटी हम लोग ऐड कर देंगे तो थ्री सिक्स वन, यानी कि आंसर आ जाएगा हमारा वन सिक्सटी थ्री। तो थर्टी सेवन का हो जाएगा आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देख लेते हैं। थर्टी एट क्या कह रहा है, question number thirty eight, one six twenty five seventy six one fifty three, फिर क्वेश्चन मार्क। मैं जिस अप्रोच से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ इसी अप्रोच से आप लोग भी सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले इन दोनों नंबर्स को हम लोग माइनस कर लेंगे, उससे क्वेश्चन सॉल्व करने में काफ़ी आसानी होती है। ऐसे आप लोग कोई भी ट्रिक उसके बाद यूज़ कर सकते हैं, स्क्वायर या क्यूब या फिर प्लस माइनस क्या हो रहा है वो आप लोग उसमें क्वेश्चन को इसे माइनस करने के बाद आप लोग को पता चल जाएगा कि क्या कौन सा ट्रिक फॉलो हो रहा है। इससे क्वेश्चन काफ़ी जल्दी सॉल्व होता है और missing number series काफ़ी आसान आती है रॉन्ग नंबर के कंपैरिजन में। तो इसे मैं आप लोग को थोड़ा कैसे फास्टली कैलकुलेट करते हैं ये मैं आप लोग को बता रहा हूँ तरीका। इसमें से देखिए हम लोग अगर माइनस करेंगे, सिक्स में से एक जाएगा पाँच, प्लस पाँच हो रहा है ये, उसी तरह से प्लस नाइनटीन हो रहा है, पच्चीस में से छिहत्तर में से पच्चीस जाएगा, छः में से पाँच जाएगा एक, सात में से दो जाएगा पाँच, प्लस फिफ्टी वन। उसी तरह से इसमें से इसको माइनस करेंगे तो सेवन, फिर सात आठ नौ दस सेवन, ठीक है, one fifty three minus seventy six equal to सात सात, यानी कि प्लस सेवेंटी सेवन आया। ये तो यहाँ पे कोई भी मतलब ट्रिक फॉलो नहीं हो रहा है, यहाँ से नहीं पता चल रहा है कि क्या इसमें होगा, हो रहा है, कौन सा रूल फॉलो कर रहा है। तो यहाँ से हम लोग इसे डिसाइड करेंगे कि कैसे ये मतलब आगे बढ़ रहा है। तो इसे अगर हम लोग यहाँ पे गौर करें तो वन इंटू फाइव अगर करते हैं तो फाइव आएगा और ये सिक्स है, तो one into five plus one यानी कि five plus one equal to six, यानी कि अगर हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, देखते हैं इससे क्वेश्चन सोल्व होता है कि नहीं, इंटू फाइव प्लस वन और इसी तरह से इंटू फाइव छः पच्चीस तीस, ये तो तीस जा रहा है, ये लगता है गलत हो रहा है हमारा। देखते हैं आगे, अच्छा छः पच्चीस तीस, ये रहा। अगर एक पहले हम लोग मल्टीप्लाई करें छः चौक चौबीस, अच्छा हाँ देखिए छः चौक चौबीस plus one into four plus one equal to पच्चीस। उसी तरह से पच्चीस, फिर देखिए ये इसमें से एक एक माइनस होता चला जा रहा है, ये पहले इंटू पाँच हुआ, फिर इंटू फोर हुआ, फिर इंटू थ्री होगा, पच्चीस तिया पचहत्तर प्लस वन। उसी तरह से ये हो जाएगा इंटू टू प्लस वन, ये हो जाएगा इंटू वन प्लस वन, तो into one plus one equal to one fifty four आ जाएगा हमारा आंसर। तो वन फिफ्टी फोर देखिए थर्टी एट का ऑप्शन नंबर बी है। इसी तरह से आप लोग काफ़ी फास्ट मेथड से इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty nine, fifty, fifty four, forty five, sixty one, thirty six, फिर क्वेश्चन मार्क। अब देखिए कैसे ये आगे बढ़ रहा है। सबसे पहले हम लोग को इसे माइनस कर लेना है। मैं तो इसे माइनस करके आप लोग को दिखा रहा हूँ, आप लोग एग्जाम में ऐसा भी कर सकते हैं कि इसे माइंड में ही कैलकुलेट कर सकते हैं, उसके बाद फिर इसे इसका इसको यहाँ पे नोट डाउन करके तो फिर फास्टली इसे इसका आंसर ला सकते हैं। इससे आपका काफ़ी टाइम बचेगा और एग्जाम्स में आप लोग ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें से प्लस फोर जा रहा है, ये ये कितना गया, fifty four minus forty five equal to minus nine, minus हो रहा है माइनस नाइन। उसी तरह सिक्सटी, उसी तरह से sixty one minus forty five equal to six, पाँच में से चार जाएगा एक, प्लस सोलह हो गया। तो इसमें से देखिए हमें <clears throat> थोड़ा बहुत ये पता चल रहा है कि ये किस मेथड को, किस रूल को फॉलो कर रहा है। उसी तरह से इसे भी लास्ट में भी हम लोग देख ही लेते हैं। तो sixty one minus thirty six equal to सात आठ नौ दस ग्यारह पाँच, ये हाँ, फिर पाँच में से तीन जाएगा दो, माइनस हो गया ये, फिर आगे ये प्लस होना चाहिए। तो अब ये कौन सा रूल फॉलो हो रहा है देखिए, दो का स्क्वायर करेंगे तो चार आएगा, उसी तरह से तीन का स्क्वायर करेंगे तो माइनस नाइन आएगा। पहले प्लस करना है, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस। तो ये तीन का स्क्वायर, फिर चार का स्क्वायर, फिर पाँच का स्क्वायर, फिर छः का स्क्वायर, यानी कि छत्तीस को यहाँ पे हमें ऐड करना है। तो thirty six plus thirty six equal to seventy two, तो यहाँ पे आ जाएगा सेवेंटी टू। सेवेंटी टू देखिए कौन सा ऑप्शन है, थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी, थर्टी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन बी। अब उसी तरह से हम लोग लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number forty. Question number forty देखते हैं क्या कह रहा है, nine forty five one eighty five forty question mark ten eighty.
तो अब माइनस कर लेते हैं हम लोग इसको सबसे पहले, या फिर डायरेक्ट भी आप लोग देख सकते हैं कि कैसे किस मेथड से ये आगे बढ़ रहा है। पहले ये पहले माइनस कर लेते हैं हम लोग, इसमें से नौ जाएगा तो थर्टी सिक्स आएगा, one eighty minus forty five equal to सात में से चार जाएगा तीन, वन थर्टी फाइव, ठीक है। तो यहाँ तो कोई भी रूल फॉलो होता हुआ नहीं दिख रहा है। जीरो आठ नौ दस छः, यहाँ तो कोई भी रूल फॉलो होता नहीं दिख रहा है, तो हमें कोई और मेथड अप्लाई करना है। देखिए नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस पचे पाँच पचे पच्चीस का पाँच, हाथ में दो, पाँच चौक बीस, दो बाईस, ये भी रॉन्ग हो गया। तो एक पहले अगर हम लोग मल्टीप्लाई करके देखें तो पैंतालीस चौक पाँच चौक बीस का शून्य, हाथ में दो, चार चौक सोलह, सोलह दो एक सौ अस्सी। हाँ देखिए आ गया यहाँ पे वन एटी आ गया, इंटू फोर, इसको इंटू थ्री करें, अठारह तिया चौवन, इंटू थ्री फाइव फोर्टी। इसी तरह से एक एक कम हो रहा है, जैसे पहले पाँच से मल्टीप्लाई किए, फिर फोर से मल्टीप्लाई किए, फिर थ्री से, तो इसका मतलब ये ऑब्वियस सी बात है कि ये दो से मल्टीप्लाई होगा। तो five five forty into two equal to चार दूनी आठ, पाँच दूनी दस, हाँ तो तो दस सौ अस्सी होगा, दस सौ अस्सी यहाँ पे आ जाएगा हमारा आंसर टेन एटी। ये शायद हाँ हाँ तो ये दस सौ अस्सी होगा, फिर इसका दस सौ अस्सी इंटू वन करेंगे तो दस सौ अस्सी फिर आएगा। तो इसका मतलब देखिए फोर्टी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फोर्टी का option number C ten eighty हो जाएगा हमारा आंसर। तो इसी तरह से हमने मिसिंग सीरीज़ को काफ़ी इजीली सॉल्व कर लिया। तो नेक्स्ट सेशन में आप, मैं नेक्स्ट सेशन में मैं आप लोग को रॉन्ग नंबर सीरीज़ पे भी बता दूंगा। तो इसी तरह के क्वेश्चन अगर आप लोग चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। मैं इस चैनल पे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन लाता रहता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर time question memory based question से ही पूछे जाते हैं। So thank you guys.